नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि वालों की जोड़ी किसके साथ अच्छी जमेगी? जी हाँ दोस्तों, मिथुन राशि वालों किसके साथ आपकी जोड़ी अच्छी जमेगी और कौन सी वो राशि है जो आपकी लाइफ पार्टनर के लिए परफेक्ट है और किनसे आपको धोखा मिलने की संभावना ज़्यादा रहती है? कौन है वो राशि जिनसे मिथुन राशि वाले जातकों आपको बच के रहना चाहिए? अब मान लेते हैं कि धोखेबाज राशि या शत्रु राशि है, आपका विवाह हो गया है, आपका प्यार हो गया है, आपका लव हो गया है, तो यहाँ पर जीवन में परेशानियां भी हैं, तब कैसे बचें, तमाम बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए और इसे अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। और दोस्तों ये जानकारी चंद्र राशि पर आधारित है। तो चलिए मिथुन राशि के जातकों सबसे पहले जान लेते हैं मिथुन राशि के जातकों के बारे में। तो देखिए मिथुन राशि के जो जातक होते हैं, अगर हम इनके प्यार की बात करें, लव की बात करें, तो प्यार के मामले में बहुत ज़्यादा परफेक्ट होते हैं, अपने साथी को बहुत चाहने वाले होते हैं। चूँकि हमारा टॉपिक भी यही है, मिथुन राशि वाले प्यार के मामले में कैसे होते हैं। प्रेम व्यवहार की बात करें मिथुन राशि के जातकों की, तो देखिए प्यार के मामले में बिल्कुल एक परफेक्ट होते हैं और खटास रहना, इनको सतर्क रहना बहुत पसंद है। और इनके प्यार के मामले में ये अपने साथी को बहुत चाहने वाले होते हैं, इनके अंदर रिस्पेक्ट होता है, ईमानदार होते हैं और ये जीवन में सभी चीज़ों को पसंद करते हैं, लेकिन अपने साथी के साथ झूठ बोलना पसंद नहीं करते और जीवन में सभी अवस्था में ये काम करना पसंद करते हैं। स्वास्थ्य का सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाले मिथुन राशि के जातक होते हैं। ये फिट रहने के लिए कुछ भी करते हैं, जैसे कि खुद वैसे ही साथी में भी चाहते हैं और अपने जैसे बनाने के लिए हमेशा लगे रहते हैं। और इनका प्यार बहुत ही पवित्र होता है और इनको रिस्पेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप आदरणीय भी ये होते हैं। इनके अंदर जुनून होता है, इनके अंदर प्यार की भावना होती है और कुछ नहीं, लेकिन अंदर से व्यक्तित्व की बात करें इनके तो बड़े ही ईमानदार होते हैं मिथुन राशि के जातक, आदर्शवादी सोच के होते हैं और इनके जीवन में जो एक प्रतिस्पर्धा वाला पार्ट है वह बहुत ही मजबूत होता है और इनके अंदर यानी कि प्यार करने का जुनून बहुत ज़्यादा होता है, अपने साथी के प्रति वफादार होते हैं और जैसे होते हैं वैसे अपने साथी से भी उम्मीद लगाए बैठते हैं। हालांकि ये अपने साथी पर निर्भर नहीं रहते हैं पैसे के मामले पर, लेकिन बीच-बीच में ज़रूरत पड़ जाए तो मांग जरूर लेते हैं। अब जीवन में इनके यानी कि अपनी इच्छा शक्ति पर बहुत हावी होते हैं, ये चीज़ों को जल्दी से हैंडल करने में बहुत माहिर होते हैं मिथुन राशि के जातक। चीज़ों को विश्लेषण करने की क्षमता इनमें अद्भुत होती है, चाहे वो कोई भी टॉपिक हो, कोई भी मामला हो, कर्तव्य परायण होते हैं, व्यवहारिक होते हैं और ये हर एक कार्य को एक अलग अंदाज से करना पसंद करते हैं। विनम्र होते हैं, बहुत ही ज़्यादा यानी कि अच्छे स्वभाव के होते हैं, लेकिन बीच-बीच में क्रोध भी कर लेते हैं अपने साथी के ऊपर और हमेशा चेहरे पर भीनी भीनी सी मुस्कुराहट लिए रहते हैं और यही इनकी भीनी भीनी सी मुस्कुराहट आगे बढ़ने में मदद करती है। लोगों को अपनी वाणी से आकर्षित करते हैं और अपनी मुस्कान से आकर्षित कर लेते हैं, इसलिए जल्द इनको प्यार मिल जाता है मिथुन राशि के जातकों को। तमाम जिम्मेदारियों को निभाना इन्हें बहुत आता है। वैसे इनके जीवन में सीखने की एक अद्भुत कला होती है, चाहत होती है और अपने सपनों को साकार करने में बहुत माहिर होते हैं। हालांकि ज़्यादा सपनों पर भरोसा नहीं करते हैं, खुद पर करते हैं और करके दिखाने वाले होते हैं। मिथुन राशि के जातक गंभीर स्वभाव के होते हैं, इनके समझ बहुत ज़्यादा होती है और इनको समझना किसी के बस की बात नहीं है। हालांकि इनके अंदर साथी हो या इनके लव पार्टनर, इनके ऊपर निर्भर रहना अच्छा नहीं लगता इनको। जीवन की सभी अवस्था में काम करना इनको पसंद करते हैं। स्वास्थ्य का सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाले ये मिथुन राशि वाले जातक होते हैं। प्यार के मामले में बहुत ही समर्पित प्रेमी होते हैं। नौकरी करने से ज़्यादा बिजनेस करना ज़्यादा पसंद करते हैं। हालांकि बेहतर नौकरी मिल जाए मान सम्मान वाली तो ज़रूर करते हैं। और निष्ठावान होते हैं मिथुन राशि के जातक, कर्तव्य परायण होते हैं। जिनसे प्यार करते हैं उनके साथ बहुत ध्यान रखते हैं, उनका उनका बहुत ध्यान रखते हैं और साथ ही साथ उनके साथ ईमानदारी बरतते हैं और वैसे ही उनसे उपेक्षा भी करते हैं। चूँकि ये खुश और संतुष्ट भी रहना जानते हैं मिथुन राशि के जातक। मिथुन राशि वाले जातक जो होते हैं बड़े जिज्ञासु होते हैं, बहुत ही प्रभावशाली होते हैं। राजनीतिक क्षेत्र में भी अपना कद ऊंचा करने के लिए हमेशा प्रेरित रहते हैं। फिर भी कुछ चीज़ें इनके बारे में ज़्यादा नहीं जानना चाहते, यानी कि बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनको ज़्यादा ये पसंद नहीं करते हैं। और किताबें पढ़ना बहुत पसंद करते हैं, कहानियाँ सुनना बहुत पसंद करते हैं। इनका मानना है मिथुन राशि के जातकों का कि जो जैसा है वैसा ही है, किसी कार्य से उबते नहीं हैं, अपने संबंधों के प्रति पूर्णतः समर्पित होते हैं और प्यार एक उपयोगी पक्ष की तरह देखते हैं। काम करना इनका एक जुनून है, हमेशा ही काम करने के लिए तत्पर रहते हैं और इनके कार्यालय जहां ये नौकरी करते हैं वहां ये हमेशा काम करना बहुत पसंद करते हैं और अपने काम से ये लोगों को संतुष्ट करते हैं, चाहे उच्च अधिकारी हो चाहे जैसा भी हो। खासकर प्यार के मामले में हर जगह परफेक्ट यानी सही रहते हैं। इनका जो साथी होता है लव पार्टनर, इनके प्रति इनकी रुचि बहुत साफ सुथरी होती है। मिथुन राशि वाले थोड़े से गंभीर स्वभाव के होते हैं, इनको समझना इतना आसान भी नहीं है। हालांकि इनको अपने जीवन साथी पर, अपने लव के ऊपर निर्भर रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और बल्कि ये खुद ही मदद करते हैं और जीवन के सभी अवस्था में ये काम करना पसंद करते हैं। मिथुन राशि के जातक स्वभाव के थोड़ा साफ सुथरे होते हैं, लेकिन थोड़ा क्रोध भी करते हैं। ये बहुत ध्यान रखते हैं अपने जीवन साथी का और अपने लव पार्टनर का। फिट रहने के लिए अनेक प्रकार के योगाभ्यास करते हैं और दिनचर्या में परिवर्तन लाते रहते हैं, कुछ भी करते रहते हैं फिट रहने के लिए। और जैसा कि ये खुद हैं वैसे ही अपने साथी चाहते हैं, अपने लव पार्टनर चाहते हैं।
और जोड़ी को ऐसे ही चाहते हैं और अपने जैसे बनाने के लिए हमेशा लगे रहते हैं, सलाह देते रहते हैं, मशविरा देते रहते हैं। हालांकि इन्हें समय बर्बाद करना मिथुन राशि के जातकों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, वैसे ही अपने साथी से कहते हैं। लेकिन लगता है इनका साथी इनकी तरह इनकी तरह बिल्कुल सोचे और इनकी तरह परफेक्ट हो, वैसे ही दिल के मामले में बड़ा ही निष्कपट होते हैं, ये निश्चल होते हैं, निर्दोष होते हैं और ईमानदार होते हैं। और कभी-कभी अपने साथी के छोटी सी गलती पर, छोटी सी बात पर ज़्यादा नुक्सा निकाल लेते हैं और क्रोध भी कर बैठते हैं, आलोचनात्मक भी होते हैं, रिश्ते को बहुत मजबूत करते हैं, लेकिन इसी वजह से रिश्ते थोड़े बिगड़ जाते हैं जब ये क्रोध करते हैं। तो ये चीज़ों को हैंडल भी करना जानते हैं, इनके जीवन में ऐसी चीज़ें होती हैं। तो ये थी मिथुन राशि वाले जातकों के बारे में कुछ खास बातें जो आपके लिए जानना अति आवश्यक था। अब हम जानते हैं मिथुन राशि वाले जातकों को कि आपको धोखा मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा किन राशियों से होती है, किन से यानी किन राशियों से आपको बच के रहना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर धन के मामले में, धन के लेन देन के मामले में सबसे ज़्यादा आपको धोखा किन राशियों से होता है। तो देखिए यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा राशि जैसे कि आपको वृश्चिक राशि, जी हाँ, मिथुन राशि के जातकों वृश्चिक राशि से आपको और कर्क राशि और यहाँ पर धनु राशि से धोखा मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। अब मान लेते हैं आपका कारोबार है, आपका लव है, आपका साथी है, तो आपका वैवाहिक जीवन साथी है। अब यहाँ पर मान लेते हैं आपको धोखा मिल रहा है, बातें बिगड़ रही, तब क्या करेंगे? रोज सुबह आप जब उठते हैं तो आप सबसे पहले आपको क्या करना है, जय श्री कृष्ण इस मंत्र का जाप करना है 108 बार। और आप मंगलवार के दिन यानी कि सुंदरकांड का पाठ करें, वैसे हनुमान चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं, डेली करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आप क्या करें कि पक्षियों को दाल, जो चने की दाल होती है वो खिलाएं, इससे आपका जो धोखा वाला पार्ट होगा वो कमज़ोर होगा। अगर हम अब हम आप जान लेते हैं कि आपके रिश्तों के बारे में मिथुन राशि के जातकों, जिसके बारे में हमने टॉपिक रखा है कि आपकी जोड़ी सबसे ज़्यादा अच्छा किसके साथ जमेगी। आमतौर पर वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं होता, लेकिन फिर भी आपके लिए बढ़िया है। आप अपने जीवन साथी को चाहने वाले बहुत हो, अच्छे होते हैं। शुरुआत में बिना वजह के ही थोड़ा बहुत डिफरेंस पैदा होता है शुरुआत में, लेकिन फिर भी ठीक रहता है, क्योंकि आप थोड़े से क्रोधी होते हैं, गुस्सा कर लेते हैं जल्दी जल्दी बात पर, इस बात पर आपके जीवन साथी नाराज़ हो जाते हैं, तो आपको इस चीज़ों को छोड़ना होगा। अब चूंकि यहाँ पर धनु, चूंकि हमने कहा है कि धनु, लेकिन धनु इनके लिए विवाह के लिए ठीक है, तो यहाँ पर मीन राशि और आपकी स्वयं की राशि तो है ही है, साथ ही कन्या राशि, कन्या राशि, मीन राशि, वैसे धनु से करें या ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन करेंगे तब भी चलेगा। क्योंकि यहाँ पर अभी हमने कहा कि धनु से धोखा मिलता है, लेकिन धनु से कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको मीन, मिथुन और कन्या राशि विवाह कर सकते हैं मिथुन राशि वाले जातक। दूसरी तरफ यहाँ पर आपको यानी कि सिंह राशि से, और आपको वृश्चिक राशि से और आपको यहाँ पर मेष राशि से इनसे विवाह करने से बचना होगा, क्योंकि ये आपके शत्रु राशि है। अब आपकी सबसे ज़्यादा जोड़ी किसके साथ अच्छी जमेगी? जो हमने कहा कि कन्या राशि के साथ अच्छी जोड़ी जमेगी, आपके मीन राशि के साथ अच्छी जोड़ी जमेगी और आपकी यहाँ पर चूंकि मिथुन राशि है इसके साथ भी जमेगी, अब धनु के साथ भी कर सकते हैं। अब चूंकि आपका शत्रु राशि है कौन, अब यहाँ पर विवाह हो गया शत्रु राशि से और इनसे आपको दिक्कतें आ रही हैं, अब इनसे आप विचार नहीं मिल पा रहे हैं। मान लेते हैं आपकी शत्रु राशि है, आपका इनसे विवाह हो गया और इनसे प्यार करते हैं, अपने लव पार्टनर को भी नहीं छोड़ पा रहे हैं, जैसे कि लोग जीवन साथी को नहीं छोड़ पाते उसी प्रकार अपने लव को भी नहीं छोड़ पाते। तब ऐसे में आप चाहते हैं कि आपका लव आपके साथ रहे तो थोड़ा कम आपसे छल करे, थोड़े कम झगड़े लड़ाई करे। तो आपको क्या करना है, आपको विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है, गुरुवार के दिन चने की दाल की दान करना है, केले का दान करें, साथ ही साथ आप पीली वस्तु का सेवन करें गुरुवार के दिन, और आप ओम गुरु गुरुवे नमः मंत्र का जाप करें और सूर्यदेव को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें। इससे आपको बहुत अच्छा रहेगा। और आपको केले का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, बल्कि चने से संबंधित कोई चीज़ आप सेवन कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपके रिश्तों में मजबूती आएगी और खुशी आएंगी और मिठास आएंगी। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए कि कौन से राशि के साथ अच्छी जोड़ी जमती नजर आ रही है। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लेकर जाते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।